एसी कैसे नहीं चल रहा यार? हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? हैं जी, आज तीन दिन की छुट्टी के बाद हमारी मुलाकात हो रही है। हैं दोस्तों, सैटरडे है भाई। क्या किया आपने इन तीन दिन की छुट्टियों में? आप लोगों ने रिवीजन किया? देखिए मैंने आपको टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पढ़ा दिया है अच्छी तरीके से, मैंने आपको ट्रेन पढ़ा दिया, रेलगाड़ी है भाई, और मैंने Boat and Stream की शीट अपलोड कर दी है और आज मुझे Boat and Stream के सवाल करने हैं। ठीक है प्यारे स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में हमें शुरू करना है Boat and Stream. रिवीजन किया आप लोगों ने है भाई? आज तो सर दिल्ली में अर्थक्वेक आ गया, अर्थक्वेक आया क्या? हम्म, तेज वाला आया क्या? ठीक है भाई, चलो कोई बात नहीं। तो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस और ट्रेन रेलगाड़ी खत्म करने के बाद आज की क्लास में बच्चे हम शुरू करेंगे यहां पर Boat and Stream, नाव एवं धारा। हिंदी वाले भाई लिख लेंगे नाव एवं धारा, इंग्लिश वाले लिखेंगे Boat and Stream. सबसे पहले मैं आपको इसका बेसिक समझाऊंगा और फिर उसके बाद जो है हम उस पर भी सवाल शुरू करेंगे मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। सबसे पहले बेसिक समझो कि क्या टर्मिनोलॉजी होती है, क्या फॉर्मूला है, क्या कंसेप्ट है, उस पर भी सवाल करेंगे। एक ही शीट होगी, जैसे ट्रेन में एक ही शीट थी पचास साठ सवाल की, ऐसे ही Boat and Stream में एक ही शीट होगी। रेस सबसे बाद में, ठीक है ना, Boat and Stream. ठीक है बच्चों, मैंने पहले बोल दिया कि छोटा मोटा चैप्टर नहीं है। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में तीन शीट है, ट्रेन है, Boat and Stream है, रेस है, काफी बड़ा चैप्टर है, ठीक है ना। सवाल इससे एक ही आना है, इतना ज्यादा पढ़ोगे तैयार आपका एक ही सवाल हो रहा है। ठीक है बच्चे, नाव एवं धारा। चलो मेरे दोस्तों अब समझते हैं कि होता क्या है मेरे प्यारे भाई। देखिए दो अलग अलग चीजें हैं, एक तो होता है बोट यानी कि नाव, और एक होता है नदी, पानी की चाल, धारा की चाल मेरे दोस्तों। अब समझ मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से भाई। देखिए नाव में, नाव में क्या लगी होती है? मोटर। नाव में लगी होती है मोटर। तो अगर हम ये मान लें थोड़ी देर के लिए कि पानी कांस्टेंट है, पानी नहीं चल रहा है, पानी स्थिर है, स्टिल वाटर है, पानी जो है नहीं चल रहा है, तो हम स्थिर पानी में अपनी नाव उतारते हैं तो नाव की मोटर नाव को जिस स्पीड से चलाती है उसे हम बोलते हैं speed of boat in still water.
सब लोग मेरे दोस्तों अपनी कॉपी में लिखेंगे speed of boat in still water, speed of boat in still water, speed of boat in still water. सभी लोग ध्यान से समझने की कोशिश करेगा मेरे प्यारे, speed of boat in still water. हम इसे कहते हैं शांत जल में नाव की चाल। क्या कहते हैं? शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल। सुनना मेरी बात को, शांत जल में नाव की चाल। भाई अगर हम थोड़ी देर के लिए मान लें कि पानी नहीं बह रहा है, थोड़ी देर के लिए माने कि पानी स्थिर है, नाव की चाल अलग होती है, पानी की चाल अलग होती है, ये ठीक है भाई। तो हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि पानी नहीं फ्लो कर रहा है, पानी स्थिर है, केवल नाव चलाई जा रही है। तो स्टिल वाटर में नाव में जो मोटर लगी हुई है वो नाव को जिस स्पीड से चलाएगी उसे कहते हैं शांत जल में नाव की चाल। ठीक है भाई, इसको हम एक्स से डिनोट करते हैं, एक्स किलोमीटर पर आवर। इसको हम एक्स से डिनोट करते हैं, एक्स किलोमीटर पर आवर। ठीक है भाई, speed of boat in still water को हम किससे डिनोट करते हैं? एक्स से डिनोट करते हैं ना। पहले भेजिए, बहुत पहले ही। हम्म, ठीक है भाई, speed of boat in still water x kilometre per hour. ये बात सभी को समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। यार थोड़ी देर शांत रह के सुन नहीं सकते क्या? एक भी बालक का पढ़ने में ध्यान नहीं है भाई। अबे थोड़ी देर मुर्दा होके पढ़ नहीं सकते क्या? अरे हम यहां पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, सब अपना ही कमेंटबाजी कर रहा है, ये हो गया और वो हो गया। अरे चुपचाप चुपचाप मुर्दे की तरह पढ़ो, जिसको पढ़ना है वो चुपचाप बैठो पढ़ो, और जिसको नहीं पढ़ना वो लेक्चर बंद करो और भागो यहां से। केवल चुपचाप पढ़ो, जो भी प्रॉब्लम है वो बाद में बोलना, चुपचाप पढ़ो, केवल बैठे रहो। सुनते ही नहीं है यार बात को, फिर पूछोगे क्या है, कैसे हुआ, क्यों हुआ। अगर हम थोड़ी देर के लिए मान लें कि पानी स्थिर है, पानी नहीं चल रहा, और पानी में हम नाव उतारते हैं, तो नाव जिस स्पीड से चलेगी उसे बोलते हैं speed of boat in still water, शांत जल में नाव की चाल। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। लेकिन मेरे प्यार में पानी की भी कुछ ना कुछ स्पीड होती है। ठहरा हुआ पानी तो सड़ जाता है, इसलिए नदी नाले का पानी क्या है, हमेशा चलता रहता है, तो उसे बोलते हैं स्पीड ऑफ करंट। पानी जिस स्पीड से फ्लो करता है, स्पीड ऑफ करंट, स्पीड ऑफ पानी जिस चाल से चलता है उसे हम बोलते हैं स्पीड ऑफ करंट और स्ट्रीम। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं है। इसे कहते हैं धारा या फिर पानी की चाल। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। पानी, नदी का पानी या समुद्र का पानी जिस स्पीड से फ्लो होता है, जिस स्पीड से चलता है, उसे हम बोलते हैं स्पीड ऑफ करंट या फिर स्ट्रीम। इसे हम वाई से डिनोट करते हैं, वाई से, वाई किलोमीटर पर आवर। बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आई। तो आगे से जब भी मैं एक्स इस्तेमाल करूँगा तो आप तुरंत समझ जाओगे कि स्थिर पानी में नाव की चाल एक्स है। स्पीड ऑफ करंट या स्पीड ऑफ स्ट्रीम को हम वाई से डिनोट करते हैं। हमारे जितने भी सवाल होंगे उनमें एक्स का मान हमेशा वाई के मानों से बड़ा होगा। एक्स की जो वैल्यू है वो हमेशा वाई की वैल्यू से बड़ी होगी। नाव की स्टिल वाटर में जो स्पीड है वो हमेशा करंट की स्पीड से बड़ी होगी। क्यों? अगर ऐसा हो गया कि नाव की स्पीड कम है और पानी ज्यादा स्पीड से बह रहा है तो पानी तो नाव को बहा के ले जाएगा, और जब पानी नाव को बहा के ले जाएगा तो पानी में नाव डूब जाएगी, और जब नाव डूब जाएगी तो सवाल ही नहीं बनेगा। तो सवाल केवल तभी बनेगा जब नाव की स्टिल वाटर में स्पीड करंट की स्पीड से ज्यादा हो, यानी कि x का मान y से बड़ा हो। अगर x का मान y से छोटा हो गया तो मेरे दोस्तों नाव पानी में बह जाएगी, जब सब बह जाएगा तो सवाल नहीं बनेगा। ठीक है जी। हाँ, करंट की स्पीड यानी कि बहते हुए पानी की चाल, फ्लोइंग वाटर की स्पीड। बिल्कुल रमेश, दोनों को बात समझ में आ गई। अगर हम थोड़ी देर के लिए मान ले कि पानी स्थिर है, स्टिल वाटर है, पानी की पानी में कोई गति नहीं है, हम उस स्थिर पानी में अपनी नाव उतारते हैं तो नाव जिस स्पीड से चलती है उसे हम बोलते हैं speed of boat in still water, इसे हम एक्स से डिनोट करते हैं। नदी में जो पानी है, जो धारा है, है ना, बहते हुए पानी की जो चाल है उसे हम वाई से डिनोट करते हैं और एक्स का मान हमेशा वाई से बड़ा होता है। अब आगे चलेंगे मेरे प्यारे भी, सभी स्टूडेंट ध्यान से समझने की कोशिश करेगा प्यारे स्टूडेंट्स, ठीक है ना। चलो मेरे दोस्त, अब यहां पर दो केस बनते हैं, दोनों ही केस आपको बड़े प्यार से समझने हैं। पहला केस मेरे प्यारे भी ध्यान से सुनेगा कि जैसे ये मेरे प्यारे दोस्तों यहां पर दो केस बनते हैं। जैसे मेरे दोस्तों ये नदी है, नदी की जो स्ट्रीम है, दो धारा, उसकी चाल है वाई किलोमीटर पर आवर। नदी इस दिशा में बह रही है वाई की स्पीड से मेरे प्यारे भी, वाई की स्पीड से, ठीक है बच्चों। आप इसमें अपनी नाव उतारते हो, नाव, और जिस दिशा में नदी बह रही है आप अपनी नाव को उसी डायरेक्शन में चलाते हो। आप इसमें अपनी नाव उतारते हो और नदी इस दिशा में बह रही है, आप अपनी नाव भी इसी डायरेक्शन में चलाते हो मेरे दोस्तों एक्स की स्पीड से।
समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो सब लिखेंगे speed of boat, speed of boat in same direction of stream, speed of boat in same direction of stream, speed of boat in same direction of stream. मैं हर चीज को लिख लिख के बताता हूं जिससे कि मैं अच्छी तरीके से बोल पाऊं, टाइम दे पाऊं और खुद से उतार भी पाऊं। Speed of boat in same direction of stream, नदी के बहाव की दिशा में, नदी के बहाव की समान दिशा में नाव की चाल। बताओ मेरे प्यारे भाई क्या होता है इसका मतलब। देखिए ये पानी है, पानी करंट की चाल है वाई किलोमीटर पर आवर। तो जिस डायरेक्शन में नदी बह रही है आप उसी डायरेक्शन में अपनी नाव चलाते हो, तो पानी के बहाव की दिशा में नाव की चाल। अब ध्यान सुनिएगा, अगर पानी स्थिर होता, पानी नहीं चलता, तो नाव की स्पीड होती एक्स। पानी चल रहा है इस डायरेक्शन में वाई की स्पीड से, तो न-, नाव खुद एक्स की स्पीड से चल रही है, पानी वाई की स्पीड से चल रहा है, तो पानी जो है नाव को आगे की तरफ धकेलेगा। पानी के ऊपर नाव चल रही, तो पानी जिस स्पीड से फ्लो कर रहा है पानी भी नाव को आगे की तरफ धकेलेगा। तो speed of boat in same direction of stream, पानी के बहाव की समान दिशा में नाव की जो चाल होती है इसे हम डाउन स्ट्रीम बोलते हैं बच्चों। इसे क्या बोलते हैं हम? इसे डाउन स्ट्रीम बोलते हैं। तो आगे से जब भी मैं आपके सामने शब्द इस्तेमाल करूँ डाउन स्ट्रीम, तो आप तुरंत समझ जाइएगा कि जिस दिशा में नाव बह रही है, जिस दिशा में पानी बह रहा है, आप नाव भी उसी डायरेक्शन में चला रहे हो। तो स्ट्रीम की सेम डायरेक्शन में नाव की स्पीड को हम कहते हैं डाउन स्ट्रीम, और हम इसे डी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? इससे डी से डिनोट करते हैं मेरे प्यारे भाई। तो पानी की शांत जल में चाल है एक्स, करंट की चाल है वाई, तो नाव जो है एक्स की स्पीड से चल ही रही है, लेकिन पानी की खुद की चाल वाई है, तो पानी वाई की स्पीड से नाव को आगे की तरफ धकेलेगा। तो नाव की जो स्पीड हो जाएगी मेरे दोस्तों क्या हो जाएगी? एक्स प्लस वाई। तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड होती है एक्स प्लस वाई। समझ में आया? डाउन स्ट्रीम की स्पीड होती है एक्स प्लस वाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पानी के बहाव की दिशा में, नदी के बहाव की समान दिशा में नाव की जो चाल होती है उसे हम डाउन स्ट्रीम कहते हैं मेरे प्यारे भाई, और डी से डिनोट करते हैं। क्या होता है मेरे दोस्तों? एक्स प्लस वाई। इसकी हिंदी यही है, डाउन स्ट्रीम को हिंदी में डाउन स्ट्रीम ही कहते हैं।
Speed of current constant ही है मनीष, समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं है। ठीक है बच्चों, ये केस सही समझ को समझ में आया? आप बोलो कि हाँ जी सर। दूसरा केस आपको समझना है, दूसरा केस ध्यान से सुनेगा, मैं आपके सामने यही चित्र बनाता हूं, ये मैं आपके सामने ये चित्र बनाता हूं। यह नदी, यह है नदी मेरे प्यारे भाई, ठीक है, नदी में क्या बह रहा है? पानी बह रहा है। तो नदी बह रही है मेरे दोस्तों, नदी चल रही इस डायरेक्शन में वाई की स्पीड से, वाई की स्पीड से। आप अपनी नाव उतारते हो नदी के बहाव के अपोजिट डायरेक्शन में, नदी के बहाव के अपोजिट डायरेक्शन में आप अपनी नाव को चलाते हो। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, आप इस तरफ नाव चला रहे हो एक्स की स्पीड से। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं है। यानी फिर हम क्या बोलेंगे इसको? Speed of boat, speed of boat in opposite direction of stream, speed of boat in opposite direction of stream, speed of boat in opposite direction of stream. समझ में आया? पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव की चाल, पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव की चाल, पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव की चाल। हर एक चीज को हिंदी में लिख रहा हूं, इंग्लिश में लिख रहा हूं, हर एक चीज का डायग्राम बना के दिखा रहा हूं, जिससे कि एक पैसे का डाउट ना आए आपको कंसेप्ट में। लेकिन आपके अंदर इतनी शर्म नहीं है कि दो मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए मुर्दे की तरह बैठ के पढ़ ले, जैसे प्राण निकल गए हों, हैं? यानी कि नदी बह रही है इस डायरेक्शन में वाई की स्पीड से, करंट की जो चाल है वाई है। आप इसमें अपनी नाव उतारते हो, नाव में मोटर लगी हुई है, वो नाव की जो मोटर है नाव को एक्स की स्पीड से अपोजिट डायरेक्शन में खींचती है। तो आप मुझे बताओ नाव के बहाव की विपरीत दिशा में, नद, पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव की चाल क्या होगी? आप इस दिशा में नाव चला रहे हो एक्स की स्पीड से, पानी विपरीत दिशा में बह रहा है वाई की स्पीड से, तो पानी अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो पानी नाव की स्पीड को काटेगा कि नहीं काटेगा? आप बोलोगे हाँ जी सर काटेगा, कम करेगा। तो हम इसे बोलेंगे अपस्ट्रीम। क्या बोलेंगे मेरे दोस्तों? इसे हम अपस्ट्रीम बोलते हैं, अपस्ट्रीम। और अपस्ट्रीम को किससे डिनोट करते हैं? अपस्ट्रीम को हम यू से डिनोट करते हैं, यू से। अपस्ट्रीम की स्पीड को किससे डिनोट करते हैं? यू से डिनोट करते हैं। तो भैया नाव की स्टिल वाटर में स्पीड है एक्स, पानी उस दिशा में जा रहा है वाई की स्पीड से, तो पानी जो है नाव की स्पीड को काटेगा, तो नाव की स्पीड कितनी रह जाएगी? एक्स माइनस वाई रह जाएगी। तो अपस्ट्रीम की स्पीड का मतलब है x minus y, down stream का मतलब है एक्स प्लस वाई।
ठीक है भाई, तो पानी के बहाव की दिशा में जो नाव की चाल होती है उसे हम डाउनस्ट्रीम कहते हैं, एक्स प्लस वाई। और पानी के बहाव की विपरीत दिशा में मेरे प्यारे भाई, पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव की जो चाल होती है उसे हम अपस्ट्रीम बोलते हैं, एक्स माइनस वाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर पानी स्थिर होता तो बोट जिस स्पीड से जाती है उसे हम कहते हैं speed of boat in still water, x से नोट करते हैं। पानी जिस स्पीड से, करंट जिस स्पीड से बह रही है उसे हम वाई से नोट करते हैं, वाई किलोमीटर पर आवर। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगर आप यहां पे गौर से देखें तो आपको यह पता चलेगा मेरे दोस्तों कि डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड है वो अप स्ट्रीम से बड़ी होती है, डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड है वो अप स्ट्रीम से ज्यादा होती है। समझ में आया? जाहिर सी बात है, लोग कहते हैं ना बहती गंगा में हाथ धोना, इसका क्या मतलब है? यानी कि जिस दिशा में माहौल चल रहा है आप अगर उसी दिशा में चलोगे तो स्पीड ज्यादा होगी, विपक्ष में रहोगे तो दिन भर गाली खाओगे, समझ में आया कि नहीं, स्पीड कम रहेगी। तो पानी के बहाव की समान दिशा में आप चलोगे तो नाव तेजी से चलेगी डाउन स्ट्रीम, एक्स प्लस वाई। पानी के बहाव की विपरीत दिशा में अगर आप नाव चलाओगे, खतरों खिलाड़ी बनोगे, तो नाव की स्पीड कम होगी अपस्ट्रीम, एक्स माइनस वाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। तो अभी तक मैंने आपको दो चीजें पढ़ाई हैं, डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम भी नाव की चाल है, अपस्ट्रीम भी नाव की चाल है। डाउन स्ट्रीम होता है पानी के बहाव की सेम डायरेक्शन में नाव की चाल, और इस, ये होता है मेरे दोस्तों एक्स प्लस वाई। अपस्ट्रीम होता है मेरे दोस्तों पानी के बहाव की अपोजिट डायरेक्शन में नाव की चाल, ठीक है ना, एक्स माइनस वाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। भाई अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं, अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर दूं, ऐड, तो आप मुझे बताओ एक्स का मान क्या आएगा अगर मैंने इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दूं। दोनों को ऐड करोगे तो वाई से वाई कट जाएगा, डी प्लस यू कितना आएगा मेरे दोस्तों, ऐड करूंगा तो एक्स जमा एक्स टू एक्स हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी डी प्लस यू बटे दो, एक्स की वैल्यू आएगी डी प्लस यू बटे दो। बोलो बच्चों बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आई। अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को घटा दूं, पहली इक्वेशन में से दूसरी इक्वेशन को घटा दूं, तो d माइनस यू कितना आएगा भाई, अगर आप घटाओगे तो एक्स एक्स कट जाएगा, y में से माइनस वाई को घटाओगे तो टू वाई आएगा, टू वाई, तो y कितना आएगा d माइनस यू बटे दो, तो करंट की स्पीड कितनी आएगी d माइनस यू बटे दो। बोलो बात क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर क्लियर है। यानी कि अगर किसी सवाल में डाउनस्ट्रीम की स्पीड और अपस्ट्रीम की स्पीड दे रखी है तो मेरे दोस्तों डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड दी हुई है, तो नाव की स्टिल वाटर में स्पीड कितनी है, दोनों को जोड़ के आधा कर दो। करंट की स्पीड होती है, दोनों को घटा के आधा कर दो। डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड अगर आपको पता है तो नाव की स्टिल वाटर में स्पीड होगी एक्स, दोनों को जोड़ के आधा कर दो। करंट की स्पीड होगी, दोनों को घटा के आधा कर दो। रमेश ये कोई रिलेटिव स्पीड नहीं है, एक ऑब्जेक्ट के ऊपर दूसरा ऑब्जेक्ट चल रहा है, एक ऑब्जेक्ट के ऊपर दूसरा ऑब्जेक्ट। हम्म, एक मिनट दिखाना। ठीक है भाई, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड क्या होगी, x plus Y, upstream की स्पीड x minus Y, दोनों को जोड़ेंगे तो x का मान क्या आएगा, d plus you बटे दो, y का मान कितना आएगा, d minus you बटे दो। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करता हूं तो आप मुझे बताइए डाउनस्ट्रीम की स्पीड और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो क्या है? डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो x plus Y बटे x minus Y. Downstream और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो x plus Y बटे x minus Y. आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अगर इन दोनों को डिवाइड करता हूं तो यहां से x से y का रेशियो क्या आएगा, x से y का रेशियो जवाब दो। यार तुम लोगों को ना पढ़ाने का कोई फायदा ही नहीं है, अपनी अपनी कहानी गाने में लगे हुए हैं, एक भी बालक का पढ़ने का ध्यान नहीं है। जिस हिसाब से तुम्हारी हरकतें हैं और जैसे तुम पढ़ रहे हो, तुम लोगों का कुछ नहीं होने वाला, आजीवन बेरोजगार रहोगे, कुछ भी नहीं होने वाला तुम लोगों का। डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो होगा x plus Y बटे x minus Y. यहां से x से y का रेशियो क्या आएगा, x से y का रेशियो जवाब दो जल्दी से। अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करता हूं तो डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो क्या आएगा? दीपू चुपचाप पढ़ो, चुपचाप मुर्दे की तरह चुपचाप।
मैं आपसे पूछ रहा हूं दीपू कि डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड का रेशियो x plus Y बटे x minus Y होगा अगर इन दोनों को डिवाइड करूं तो यहां से x से y का रेशियो क्या होगा, x से y का बताओ। कंपेंडो डिविडेंडो हमने आपको पढ़ाया है, रेशियो हम पहले बढ़ चुके हैं, तो x से y का जो रेशियो होगा वो होगा d plus u upon d minus u। X से y का जो रेशियो होगा d plus u upon d minus u। आगे जब सवाल होंगे तो मैं इस चीज का डायरेक्ट इस्तेमाल करूंगा, ये मत पूछना कैसे आया, कहां से आया, क्यों आया, मैं दोबारा नहीं समझाऊंगा। X से y का रेशियो आएगा d plus u upon d minus u। सभी को बात समझ में आ गई? यहां तक किसी बच्चे को कोई परेशानी नहीं, ठीक है भाई। तो देखो अभी तक मैंने आपको कुछ भी नहीं समझाया, बस मैंने आपको बहुत बेसिक बेसिक सी बातें समझाई है, बेसिक बेसिक सी बातें। पहला speed of boat in still water, जो कि इमेजिनरी काल्पनिक स्पीड है। अगर हम थोड़ी देर के लिए माने कि पानी नहीं चल रहा, पानी स्थिर है, स्थिर पानी में हम अपनी नाव उतार देते हैं तो नाव के पीछे लगी होती है मोटर, तो मोटर नाव को जिस स्पीड से आगे की ओर धकेलेगी, जिस स्पीड से नाव को पुश करेगी, जिस स्पीड से नाव चलेगी, उसे हम बोलते हैं नाव की शांत जल में चाल। ये इमेजिनरी स्पीड है कि अगर पानी स्थिर होता तो नाव की जो चाल होती वो कहलाएगी शांत जल में नाव की चाल, एक्स डिनोट करते हैं। पानी जिस स्पीड से चल रहा है उसे हम बोलते हैं स्पीड ऑफ करंट और स्ट्रीम वाई। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर। अब यहां पे दो केस बन सकते हैं, एक तो आप पानी के बहाव की दिशा में नाव की चाल नाव चलाओगे, दूसरा पानी के बहाव की विपरीत दिशा में आप अपनी नाव चलाओगे। तो पानी भी इस डायरेक्शन में बह रहा है, आप अपनी नाव भी इस डायरेक्शन में चलाते हो, तो speed of boat in same direction of stream, पानी के बहाव की समान दिशा में आप नाव की चाल नाव चलाओगे तो उससे उस केस पर जो नाव की स्पीड होगी उसे हम डाउनस्ट्रीम कहते हैं। डाउनस्ट्रीम हो जाएगा x plus Y. पानी के बहाव की विपरीत दिशा में नाव जिस स्पीड से चलेगी उसे हम अपस्ट्रीम कहते हैं x minus Y. Downstream की स्पीड हमेशा अपस्ट्रीम से बड़ी होती है। अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को जोड़ दूंगा तो x का मान आएगा d plus you बटे दो, अगर मैं इनको घटा दूंगा तो y का मान आएगा d minus you बटे दो। समझ में आया? इन दोनों को अगर मैं डिवाइड करूंगा तो डाउनस्ट्रीम से अपस्ट्रीम का रेशियो आएगा x plus Y बटे x minus Y. यहां से x से y का रेशियो आएगा d plus u upon d minus u, ठीक है ना। हाँ, रेस की सीट मैंने पहले अपलोड करवा दी है, बोट एंड स्ट्रीम की भी करवा दूंगा, दोनों ही टॉपिक की शीट मैंने बना दी है, रेस की भी और बोट एंड स्ट्रीम की भी। X, x बड़ा होता है y से मेरे दोस्तों, ठीक है ना, और डाउनस्ट्रीम की स्पीड बड़ी होती है अपस्ट्रीम से। ये बच्चा कह रहा है कि x बड़ा क्यों है y से, मैं कई बार जवाब दे दिया, आप सुनते क्यों नहीं हो। एक बात बताओ, आप एक नाव है, नाव पानी में उतारते हो, नाव में मोटर लगी हुई है, वो मोटर नाव को चलाती है पांच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। नाव है, मरी हुई नाव है आपकी पुराने जमाने की, नाव में मोटर लगी हुई है, वो मोटर नाव को चलाती है पांच किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। एक्स का मान पांच है, नाव की शांत जल में जो है, शांत जल में जो चाल है वो पांच है। आपने एक नदी में उतार दी, गंगा नदी में, गंगा नदी बह रही है अस्सी की स्पीड से, अस्सी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गंगा नदी चल रही है, तो बताओ आपकी नाव के साथ क्या होगा? नाव में जो मोटर लगी हुई है वो नाव को चलाती है पांच की स्पीड से, गंगा नदी बह रही है अस्सी की स्पीड से, गंगा नदी की स्पीड ज्यादा है, नाव की स्पीड कम है, तो गंगा नदी तो नाव को बहा के ले जाएगी। जब बहा के ले जाएगी तो आपका राम नाम सत्य हो जाएगा, जब राम नाम सत्य हो जाएगा आप डूब जाओगे, मर जाओगे, तो फिर सवाल कैसा बनेगा? सवाल बनेगा ही नहीं। समझ में आया? तो सवाल केवल तभी बन सकता है जब नाव की स्टिल वाटर में स्पीड करंट की स्पीड से ज्यादा हो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो नाव डूब जाएगी, और जब डूब जाएगी तो सवाल नहीं बनेगा। लॉजिकली बात है, लॉजिकली, इसमें मैथमेटिक्स नहीं है कोई कि मैथमेटिक्स हो, इसमें कोई लॉजिक है। समझ में आया दोस्तों? ये कोई गणित नहीं है। सर अब मॉक लगाना शुरू कर दे। हाँ जी बिल्कुल, अब मॉक लगाना शुरू कर दीजिए, ठीक है ना। मुझे नहीं लगता यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट है, कोई समस्या है। ओके चलो अब हम इस पे बेस सवाल करेंगे। सब लोगों ने अच्छी तरीके से उतारा है मेरे प्यारे भाई ये कंसेप्ट को, इस पे बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। एक सेकंड होल्ड करो, होल्ड करो एक सेकंड।
चले दोस्तों शुरू करते हैं। बहुत बेसिक सवालों से मैं शुरू करूंगा, बेसिक सवालों से। इसका कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी है, अगर आप कंसेप्ट नहीं जानोगे तो सवाल ही नहीं होंगे मेरे दोस्त। हाँ जी, सवाल नंबर है आपके सामने वन, बिल्कुल लेटेस्ट सवाल कराऊंगा। एक ही शीट है छोटी सी, एक ही शीट में आपका समाप्त हो जाएगा। रेस की भी एक ही शीट है, ठीक है जी। चलो बच्चों बताओ इस सवाल का क्या आंसर है। The speed of boat when travelling downstream is 48 kilometre per hour, when travelling upstream it is 32 kilometre per hour. What is the boat speed of boat in still water? बताइएगा मेरे प्यारे भाई क्या आ जाएगा सवाल का आंसर आ जाएगा तीसरा, 40 किलोमीटर पर आवर बिना कलम उठाए। बोला है the speed of boat when travelling downstream is 48 kilometre per hour. Downstream में एक नाव की चाल 48 किलोमीटर पर आवर है। इस बात का मतलब यह है कि जब आप नाव को पानी के बहाव की सेम डायरेक्शन में उतारते हो, नदी के बहाव की सेम डायरेक्शन में जो नाव की स्पीड है वो डाउन स्ट्रीम 48 है। धारक विपरीत जाने में नाव की चाल, स्ट्रीम के अगेंस्ट नाव की जो चाल है उसे हम अपस्ट्रीम बोलते हैं, ये है 32 किलोमीटर पर आवर। आपसे पूछे शांत जल में नाव की चाल एक्स, अभी पढ़ा एक्स का मान क्या आएगा, डी प्लस यू बटे दो, दोनों को जोड़ के आधा करना है, तो 48 प्लस 32 हो जाएगा 80, 80 का आधा 40। थर्ड ऑप्शन सवाल का आंसर हो जाएगा बिना कलम उठाए। ठीक है बच्चे, तो देखिए अगर आपको कंसेप्ट पता है तो एक सेकंड का सवाल है, जिस बच्चे को नहीं पता वो कैसे कर पाएगा बताओ। एक और सवाल, सवाल बहुत आसान है तो इसका मतलब ये नहीं है पेपर में आते नहीं है, आते हैं। बहुत सिंपल सवालों से मैं शुरुआत करता हूं और मैक्सिमम लेवल तक करवाता हूं। इतना मैं पढ़ाऊंगा कि बोट एंड स्ट्रीम का आपको एक भी प्रीवियस ईयर का सवाल करने की जरूरत नहीं है, केवल शीट के 60-70 सवाल सॉल्व कर लो बस और शांत हो जाओ, कुछ भी करने की जरूरत नहीं, जितना मैं बता रहा हूं केवल उतना काफी है। A boat covers a certain distance downstream with 33 kilometre per hour and upstream at 14 kilometre per hour. एक नाव जो है कुछ दूरी जाती है डाउनस्ट्रीम 33 की स्पीड से, यानी कि नाव की डाउनस्ट्रीम स्पीड 33 किलोमीटर पर आवर है और नाव की अपस्ट्रीम स्पीड जो वो 14 किलोमीटर पर आवर है। नदी के बहाव की समान दिशा में जो नाव की चाल है वो 33 है और करंट के अगेंस्ट जो नाव की स्पीड है वो 14 किलोमीटर पर आवर है। Then find the speed of boat in still water. आपसे पूछा है स्थिर जल में नाव की चाल बताओ, and also find out the speed of current. Current की स्पीड भी आपको बतानी है, करंट की स्पीड बताएं।
तो मेरे प्यारे भाई speed of boat in still water x कितना आ जाएगा, दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे एक्स का मान, तैतीस प्लस चौदह बटे दो यानी कि सैंतालीस बटे दो हो जाएगा साढ़े तेईस। करंट की स्पीड आ जाएगी, घटा के आधा कर दो, तैतीस माइनस चौदह हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस बटे दो आ जाएगा साढ़े नौ, तो करंट की स्पीड आ जाएगी साढ़े नौ kilometre per hour. Second option इस सवाल का आंसर हो जाएगा। मुझे लगता है किसी बालक को कोई डाउट इसमें है नहीं, आगे चलते हैं। सवाल नंबर है बच्चों आपके सामने तीन ही बताएँ मेरे प्यारे दोस्तों, करो करो। एमटीएस 2020 के पेपर का पूछा हुआ सवाल बनाएँगे। एक व्यक्ति शांत जल में पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड से नाव चला सकता है। ये पहली लाइन क्या दी है? पहली लाइन क्या दी है? क्या दिया है सवाल में? एक्स का मान दिया है कि एक आदमी एक नाव को शांत जल में चला सकता है पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड से, यानी कि नाव की शांत जल में जो चाल है, स्टिल वाटर में नाव की जो स्पीड है, एक्स से डिनोट करते हैं, वो पाँच मीटर पर सेकंड है। किलोमीटर पर आवर में क्या होगा? मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो अठारह बटे पांच से गुणा, अठारह kilometre per hour, eighteen kilometre per hour. Current की जो स्पीड है वाई, करंट की स्पीड जो है वाई वो छह किलोमीटर पर आवर सवाल में दी हुई है। धारा की चाल वाई आपको दिया है छह किलोमीटर पर आवर। वाई की वैल्यू कितनी दी है? एक्स की वैल्यू अठारह है किलोमीटर पर आवर, वाई की वैल्यू है छह किलोमीटर पर आवर। तो बोला है कितना टाइम लगेगा 76.8 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में आदमी को कितना समय लगेगा? भाई अगर कोई आदमी डाउनस्ट्रीम जाएगा, डाउनस्ट्रीम का मतलब पानी के बहाव की सेम डायरेक्शन में जाएगा तो कितना समय लगेगा? तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड क्या हो जाएगी? X plus Y, X plus Y अठारह छह चौबीस, तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड है चौबीस किलोमीटर पर आवर। तो चौबीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 76.8 किलोमीटर डिस्टेंस जाने में कितना समय लगेगा? 76.8 को 24 से डिवाइड करेंगे तो समय लगेगा चौबीस तिया बहत्तर, चार बचेगा चौबीस दूनी अड़तालीस, थ्री पॉइंट टू आवर्स। और ये सवाल का आंसर होगा सी ऑप्शन, थ्री पॉइंट टू आवर्स। खत्म सवाल, कुछ भी नहीं है, केवल डेफिनेशन पे बेस्ड सवाल, इनमें कोई एक्स्ट्रा लॉजिक नहीं लगाना है। जिस बच्चे ने डेफिनेशन भी ढंग से पढ़ी है, जो टर्मिनोलॉजी भी जानता है, वो इन सभी सवालों को कर पाएगा। आगे चलेंगे दोस्तों, सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर चार, बनाओ करो जी, जवाब देंगे। इस सवाल का क्या आंसर है, फटाफट बताओ जल्दी से, सभी लोग, सभी लोग जवाब देंगे।
आया, मैंने ज्यादा पानी पी लिया है। A person rows a distance of three to three by four kilometre up stream in डेढ़ घंटा and a distance of तेरह kilometre down stream in two hours. How much time will the person take to row a distance of 90 kilometre in still water? आदमी को 90 किलोमीटर शांत जल में जाने में कितना समय लगेगा? अगर एक क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आदमी नाव की शांत जल में चाल निकालनी है। देखो एक नाव three to three by four kilometre distance जाती है अप स्ट्रीम डेढ़ घंटे में, तो यहां से अप स्ट्रीम की स्पीड पता लग जाएगी। Three to three by four का मतलब होता है चार तिया बारह, तीन पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार किलोमीटर डिस्टेंस जाती है एक नाव डेढ़ घंटे में। डेढ़ घंटे का मतलब वन पॉइंट फाइव। तो अप स्ट्रीम की स्पीड क्या आ जाएगी बच्चों? अप स्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी? डेढ़ से पंद्रह जाएगा दस बार, दस बटे चार आ जाएगा ढाई। अप स्ट्रीम की स्पीड आएगी ढाई किलोमीटर पर आवर। और ये नाव तेरह किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है दो घंटे में, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी? डाउन स्ट्रीम की स्पीड का मतलब होता है पानी के बहाव की सेम डायरेक्शन में नाव की चाल। तेरह किलोमीटर जाती है डाउन स्ट्रीम दो घंटे में, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी? तेरह बटे दो, साढ़े छह किलोमीटर पर आवर। तो नाव की शांत जल में चाल कितना है? एक्स का मान क्या है? डी प्लस यू बटे दो, दोनों को जोड़ के आधा कर दो। साढ़े छह में ढाई जोड़ूंगा तो नौ, साढ़े छह में ढाई जोड़ूंगा नौ, नौ का आधा साढ़े चार। तो भैया नाव की स्टिल वाटर में स्पीड आ गई साढ़े चार किलोमीटर पर आवर। आप बोलोगे हाँ जी सर। बोला कितना समय लगेगा एक आदमी को नब्बे किलोमीटर स्टिल वाटर में जाने में? तो नब्बे किलोमीटर जाएगा स्टिल वाटर में, शांत जल में। तो नब्बे किलोमीटर जब जाएगा तो एक्स की स्पीड से तो जाएगा, नाव की शांत जल में चाल कितनी होती है? साढ़े चार। तो नब्बे किलोमीटर जाओगे साढ़े चार किलोमीटर पर आवर की स्पीड से शांत जल में, तो कितना समय लगेगा? नब्बे को साढ़े चार से भाग देंगे, बीस घंटे का समय लगेगा। और यही सवाल का आंसर है बी ऑप्शन। तो बच्चों सवाल में जो चीज पूछी गई है उसके लिए हमें क्या चाहिए, हम उसी पर अटैक करेंगे और वही निकालेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, आप बोलोगे हाँ जी सर कोई दिक्कत नहीं है। अगला सवाल, सवाल नंबर है आपके सामने पांच, बनाओ। स्थिर जल में एक नाव की चाल तीस किलोमीटर पर आवर है। धारा प्रवाह, धारा प्रवाह मतलब करंट की स्पीड छह किलोमीटर पर आवर है, धारा की चाल। तो स्थिर जल में एक नाव की चाल एक्स का मान आपको दिया है thirty kilometre per hour, current की स्पीड आपको दी है छह kilometre per hour. The distance travelled upstream in पांच मिनट, ये नाव पांच मिनट में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी पांच मिनट में? भैया आपको टाइम दिया हुआ है, पांच मिनट में नाव द्वारा अपस्ट्रीम में चलेगी दूरी पूछी है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए अपस्ट्रीम की स्पीड निकालना है। अपस्ट्रीम की स्पीड आएगी एक्स माइनस वाई, यानी कि तीस माइनस छह, चौबीस किलोमीटर पर आवर अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई। तो पांच मिनट में अपस्ट्रीम में धारा के विरुद्ध पांच मिनट में धारा प्रवाह के विपरीत दिशा में कितनी दूरी जाओगे? डिस्टेंस बराबर स्पीड गुणा टाइम। अपस्ट्रीम की स्पीड चौबीस किलोमीटर पर आवर है, टाइम कितना है? पांच मिनट। पांच मिनट को अगर मैं आवर में लिखूंगा तो पांच बटे साठ होता है, एक बटे बारह आवर। पांच मिनट को हम कहेंगे एक बटे बारह आवर, तो कितना आएगा? बारह दूनी चौबीस, दो किलोमीटर। तो दो किलोमीटर की आप डिस्टेंस जाओगे, यही सवाल का आंसर आएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है।
हर कोई बालक इस सवाल को समझ पा रहा है, कर पा रहा है। सबसे नीचे स्तर के सवाल हैं, इससे नीचे स्तर के सवाल बनते नहीं हैं। बताओ मेरे प्यारे भाई, करो, क्या आंसर है इस सवाल का, बनाएँ। A man can row a distance of 900 meter against the stream in 12 minutes and return to the starting point in 9 minutes. What the speed of the man in still water? देखो भाई, एक आदमी धारा के प्रतिकूल 900 किलोमीटर जाता है, 900 मीटर जाता है 12 मिनट में। जाहिर सी बात है, अगर कोई आदमी अगेंस्ट द स्ट्रीम जाएगा, अगेंस्ट द स्ट्रीम, धारा के विरुद्ध, तो जब वापस आएगा तो डाउनस्ट्रीम हो जाएगी कि नहीं उसकी स्पीड। लॉजिक क्लियर है? अगर कोई आदमी पानी के बहाव की विपरीत दिशा में जाएगा तो जब वापस आएगा तो पानी के बहाव की सेम डायरेक्शन में आएगा, डाउनस्ट्रीम जाएगा। अपस्ट्रीम जाएगा तो डाउनस्ट्रीम लौट कर आएगा। तो एक आदमी जाता है अपस्ट्रीम 900 मीटर 12 मिनट में, तो अपस्ट्रीम की स्पीड क्या है? 900 मीटर को अगर मैं किलोमीटर में लिखूँगा तो 1000 से भाग देना होगा। 900 बटे हजार होता है पॉइंट नाइन किलोमीटर। कितने समय में? 12 मिनट में। 12 मिनट को आवर में लिखेंगे तो बारह बटे साठ आवर, यानी कि एक बटे पांच, एक बटे पांच आवर हो जाएगा, यानी कि अपस्ट्रीम की स्पीड आ जाएगी साढ़े चार। आदमी लौटकर आता है स्टार्टिंग पॉइंट पर 9 मिनट में, तो 900 मिनट, सॉरी 900 मीटर, 900 मीटर का मतलब होता है पॉइंट नाइन किलोमीटर। लौट के आता है आदमी 9 मिनट में, 9 मिनट में, तो पॉइंट नाइन किलोमीटर लौट के आने में डाउनस्ट्रीम 9 मिनट लगता है। 9 मिनट को आवर में लिखेंगे तो नौ बटे साठ आवर, 9 से 9 कटेगा भाई पॉइंट वन बार, फिर 60 के ऊपर गुणा होगी 6, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड आ जाएगी 6 किलोमीटर पर आवर। आप बोलोगे हाँ जी सर। बोले इस आदमी की स्थिर जल में गति क्या है, आपसे एक्स का मान पूछा है तो एक्स का मान आएगा डी प्लस यू बटे दो, इन दोनों को जोड़ के आधा करना है। छह प्लस साढ़े चार साढ़े दस, साढ़े दस का आधा आ जाएगा five point two five, five point two five का मतलब आ गया सी ऑप्शन, पांच दशमलव दो पांच kilometre per hour, C option. ठीक है भाई, कुछ नहीं करना आपको, अपस्ट्रीम की स्पीड निकाल ली आपने, डाउनस्ट्रीम की स्पीड निकाल ली, नाव की स्थिर जल में गति पूछी है, दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे, एक्स बराबर डी प्लस यू बटे दो। कंसेप्ट सारे अच्छे से बताए हुए हैं तो कोई दिक्कत आएगी नहीं। सर इसको रेशियो से कैसे करेंगे? भाई रेशियो वाला सवाल नहीं है ये भाई, इसमें तो डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम को जोड़ के आधा करना है।
ठीक है बच्चों, सब बच्चों का आंसर आ गया है, वेरी गुड। सवाल को ढंग से पढ़ो, समझो, सवाल का केवल आपको मीनिंग समझना है, बाकी करने में तो कुछ भी नहीं है इन सवालों में। आगे चलेंगे स्टूडेंट, यहां तक सारे सवाल जो हैं केवल डेफिनेशन पर बेस्ड हैं। सवाल नंबर पंद्रह तक, पंद्रह नंबर सवाल तक जो है एकदम बेसिक सवाल है, केवल परिभाषा पर बेस्ड। किसी में कुछ पूछा गया, किसी में कुछ, ये बताओ। एसएससी जीडी के पेपर का पूछा हुआ सवाल है, मैं हर एग्जाम का आपको क्वेश्चन करवा रहा हूं दो हज़ार तेईस का। बनाए बच्चों, क्या आंसर है? A person rows a boat ग्यारह kilometre in five hours and return upstream in seven hours, what the speed of stream in kilometre per hour? क्या आप नहीं कर सकते भाई? आपसे पूछा है करंट की चाल। करंट की चाल होता है डी माइनस यू बटे दो। अगर मुझे करंट की स्पीड निकालनी है तो डाउन स्ट्रीम में से अप स्ट्रीम घटा के आधा करना है, यही तो होगा, आप बोलोगे हाँ सर। तो आपसे ये बोला गया कि एक आदमी ग्यारह किलोमीटर चलाता है बोट डाउन स्ट्रीम पांच घंटे में, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड होगी क्या? ग्यारह किलोमीटर जाता है एक आदमी डाउन स्ट्रीम पांच घंटे में, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड आएगी ग्यारह बटे पांच। फिर रिटर्न होता है अपस्ट्रीम सात घंटे में, तो आदमी ग्यारह किलोमीटर अपस्ट्रीम वापस आता है सात घंटे में, यानी कि ग्यारह किलोमीटर नाव चलाता है धारा के विरुद्ध सात घंटे में, तो अपस्ट्रीम की स्पीड आएगी ग्यारह बटे सात। ग्यारह किलोमीटर धारा के प्रतिकूल गया है, धारा के विपरीत दिशा में गया है, धारा के प्रतिकूल सात घंटे में ग्यारह किलोमीटर, तो अपस्ट्रीम की स्पीड ग्यारह बटे सात। आपसे करंट की स्पीड पूछे तो घटा के आधा कर देंगे मेरे प्यार भी, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो पांच और सात का एलसीएम पैंतीस आ जाएगा। अभी यहां से सात और ये पांच, सतहत्तर माइनस पचपन आ जाएगा जी बाईस और ये बटे दो, दो से बाईस आपका ग्यारह बार कट जाएगा, तो करंट की स्पीड आ जाएगी ग्यारह बटे पैंतीस किलोमीटर पर आवर, ग्यारह बटे पैंतीस। और यही सवाल का आंसर था ऑप्शन नंबर ए यहां से करेक्ट है, ग्यारह बटे पैंतीस, कुछ भी नहीं है। हर बच्चे का आंसर आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर, हर एक लैंग्वेज पे मैंने सवाल लिया है, ठीक है भाई, आपको कोई तकलीफ नहीं आएगी, ये बताओ मेरे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आठवां, जितना मैं करा रहा हूं केवल उतना काफी है, बस आप क्लास देखा करो, रिवीजन करो, नोट्स बनाओ और चुपचाप बैठ जाओ। अगर आप प्रीवियस ईयर का एक भी सवाल ना लगाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप जो है क्लास में मैं आपको पंद्रह बीस सवाल करवाऊंगा और फिर आपको मैं दो सौ क्वेश्चन की शीट दे दूंगा प्रीवियस ईयर के जो है है सौ डेढ़ सौ सवाल लगा लेना, कोई फायदा नहीं है उसका। मैं ही करवा रहा हूं सारे, एकदम इजी क्वेश्चन है। इजी क्वेश्चन भी पेपर में आते हैं, इसलिए इनको भी करवा रहे हैं। To go a distance of 144 kilometre upstream rower takes 12 hours, while it takes her only 9 hours to row the same distance downstream. The speed of stream is, करके बताइएगा भाई, इस सवाल का आंसर करके बताओ। सेम ही क्वेश्चन है, बस डाटा चेंज है। डाउनस्ट्रीम की स्पीड निकालो, अपस्ट्रीम की स्पीड निकालो। बैंक का क्वेश्चन भी करवाएंगे। वेरी गुड, सब बच्चों का आंसर आ गया दो, सब बच्चों का आंसर आ गया पहला ऑप्शन दो किलोमीटर पर आवर, हर एक बालक का आ गया। कुछ समझ नहीं आ रहा, नीचे से कभी डिवाइड कभी मल्टीप्लाई कर रहा है। अरे कुछ नहीं कर रहे आदर्श, अपनी मर्जी से थोड़ा ना कर रहे हैं, जो सवाल कह रहा है वो कर रहे हैं कचरा लोग। स्पीड निकालेंगे तो डिस्टेंस को टाइम से भाग नहीं करेंगे। ये बताओ, सवाल नंबर है आपके सामने नौ, करो जल्दी से। बुद्धि तो लगाते नहीं है दो कौड़ी की, बनाओ जल्दी से। A person rows upstream a distance of 55 kilometer in 5 hour and rows downstream a distance of 75 kilometer in 3 hour. How much time will he take? कितना समय लगेगा छियानवे किलोमीटर स्टिल वाटर में जाने में कितना समय लगेगा बताएं। एक नाव अपस्ट्रीम जाती है 55 किलोमीटर पांच घंटे में, तो अपस्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी? एक नाव 55 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है पांच घंटे में, तो अपस्ट्रीम की स्पीड आ जाएगी ग्यारह। ये नाव डाउनस्ट्रीम जाती है 75 किलोमीटर तीन घंटे में, नाव डाउनस्ट्रीम की दूरी जाती है 75 किलोमीटर तीन घंटे में, तो एक घंटे में कितना जाएगी? 25। स्पीड बराबर डिस्टेंस बटे टाइम, 25 आएगी डाउनस्ट्रीम की स्पीड। तो एक्स क्या आएगा? एक्स आएगा दोनों को जोड़ के आधा कर दो, डी प्लस यू बटे दो, पच्चीस प्लस ग्यारह छत्तीस, छत्तीस का आधा अठारह, तो नाव की स्टिल वाटर में स्पीड आ गई अठारह। तो आपसे पूछा शांत जल में एक नाव को छियानवे किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो छियानवे किलोमीटर जाओगे आप अठारह की स्पीड से, कितना टाइम लगेगा? ये छह से जाएंगे सोलह बार, छह से जाएंगे तीन बार, तीन पंजे पंद्रह, पांच सही एक बटा तीन घंटे। और पांच से एक बटा तीन घंटे को हम कहेंगे पांच घंटा बीस मिनट, बी ऑप्शन, पांच आवर और एक बटे तीन घंटे का मतलब है बीस मिनट।
क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, एकदम क्लियर है। नेक्स्ट, अगला सवाल आप पढ़ेंगे, सवाल नंबर है आपके सामने 10। ये बनाओ, ये जीडी के पेपर का पूछा हुआ सवाल है। फटाफट हर बच्चे इस सवाल का आंसर मुझे करके बताएगा। सब बच्चे, हर एक बालक का आंसर आ रहा है, बहुत सही, कोई जल्दी कोई लेट, बस आकाश को छोड़ के, आकाश को छोड़ के पूरी दुनिया का आंसर आ रहा है। आकाश बेटा थ्योरी दोबारा से पढ़ो, तुमने थ्योरी नहीं पढ़ी है ढंग से। बाकी सब बच्चा आंसर बता रहा है, एक एक बालक। वेरी गुड बच्चों, ये बताएँ, वेरी गुड, समझदार तो तुम हो। ठीक है भाई, बनाएँ।
अरे राम, अरे आज तो मैंने कुछ ज्यादा ही पानी पी लिया भाई। शांत जल में एक नाव की चाल 9 किलोमीटर पर आवर है, एक्स का मान आपको दिया है 9। धारा की चाल 1.5 किलोमीटर पर आवर है, वाई दिया है। एक आदमी नाव से 105 किलोमीटर दूर स्थित एक स्थान पर जाता है, फिर वापस लौट आता है, उसके द्वारा लिया गया कुल समय ज्ञात करें। देखिए बच्चों, अगर मैं यहां से डाउनस्ट्रीम की स्पीड निकालूंगा तो एक्स प्लस वाई, 9 में 1.5 जोड़ूंगा 10.5 आएगा। अगर मैं अपस्ट्रीम की स्पीड निकालूंगा एक्स माइनस वाई, 9 में से 1.5 घटाएंगे 7.5 आएगा, 7.5 किलोमीटर पर आवर। आप बोलोगे यस। अब कोई आदमी एक जगह से दूसरी जगह तक 105 किलोमीटर जाता है, 105 किलोमीटर अगर डाउनस्ट्रीम जाता है तो डाउनस्ट्रीम जाने में इतना समय लगेगा है भाई। भाई टाइम क्या होता है, डिस्टेंस बटे स्पीड। अगर डाउनस्ट्रीम जाएगा तो वापस अपस्ट्रीम आएगा, फिर 105 किलोमीटर वापस आएगा अपस्ट्रीम 7.5 की स्पीड से, इतना समय लगेगा बटे 7.5। बोले यही होगा कि नहीं होगा? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, यही होगा। तो जाने और आने में कुल समय कितना लगेगा, ये प्लस 10.5 से 105 काटेंगे 10 बार, ठीक है भाई। अब यहां पे जीरो, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, पंद्रह पंजे पिछहत्तर, सत्तर को 5 से भाग देंगे 14 बार, तो 10 प्लस 14 आएगा मेरे प्यार भी 24 घंटे। तो 24 आवर्स इस सवाल का आंसर है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आसान सा। ऑप्शन नंबर यहां से बी करेक्ट है। सब बच्चों का एक ही सांस में आंसर आया है और हम आगे चलेंगे बच्चा लोग, गोरा गोरा आंसर निकालेंगे। सवाल नंबर है आपके सामने 11, बताओ। ये भी जीडी के पेपर का पूछा हुआ सवाल है, ऐसा ही क्वेश्चन है, करके बताएंगे। एक बोट 15.5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाती है स्टिल वाटर में। एक बोट की स्टिल वाटर में स्पीड है 15.5 किलोमीटर पर आवर। धारा की चाल करंट की स्पीड है 4.5 किलोमीटर पर आवर। तो बोला है 76 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम और 104.5 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा। यहां भी आपको वही करना है भाई। डाउनस्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी, एक्स प्लस वाई, साढ़े पंद्रह में साढ़े चार जोड़ूंगा 20 आ जाएगी। अपस्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी, एक्स माइनस वाई, साढ़े पंद्रह में से साढ़े चार घटाऊंगा 11 आ जाएगी। अब एक नाव जो है 76 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाती है, डाउनस्ट्रीम 20 की स्पीड से, तो इतना समय लगेगा। फिर मेरे दोस्तों वही नाव 104.5 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है, 104.5 किलोमीटर अपस्ट्रीम 11 की स्पीड से इतना समय लगेगा। तो टोटल समय नाव को कितना लगा, प्लस 76 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम गए 20 की स्पीड से ये समय लगेगा, 104.5 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाएंगे 11 की स्पीड से ये समय लगेगा। टाइम बराबर डिस्टेंस को स्पीड से भाग देना है। ये स्पीड है बेटा, किलोमीटर पर आवर में है।
तो टोटल समय कितना लगा भाई? 20 से काटेंगे 76 को 3.8 बार, 104.5 को काटेंगे 11 से तो ग्यारह निन्यानवे निन्यानवे, पांच ग्यारह पंजे पचपन, साढ़े नौ बार, तो आएगा नौ तीन बारह और पॉइंट आठ में पॉइंट फाइव जोड़ेंगे one point three, thirteen point three hours. Thirteen point three hours का मतलब है तेरह घंटा अठारह मिनट। भाई तेरह घंटा तो है ही, अब पॉइंट थ्री आवर को मिनट में बदलना है तो साठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह मिनट आ जाएगा। तो तेरह घंटे और अठारह मिनट इस सवाल का आंसर हो जाएगा। बड़ा बेसिक सा सवाल ही बनता है, ठीक है, बहुत ज्यादा पॉपुलर है, पेपर में हद से ज्यादा आता है, इसलिए मैंने आपको करवा दिया। बहुत ही प्रेम भाव से आगे चलेंगे। सवाल नंबर है मेरे दोस्तों आपके सामने यहां पर बारह बनाओ। इस सवाल का क्या आंसर होगा बताओ जल्दी से, कौन करेगा दोस्त? बारह नंबर क्वेश्चन बनाए करिए। पंद्रह नंबर सवाल तक बेसिक सवाल है जो केवल डेफिनेशन पर बेस्ड क्वेश्चन है। बोलो, शांत जल में एक नाव की चाल 27 किलोमीटर पर आवर है, यानी कि x का मान आपको दिया है 27। एक बोट की स्टिल वाटर में स्पीड 27 किलोमीटर पर आवर, x का मान 27 है। ठीक है बच्चों, it covers upstream a distance of पिचासी किलोमीटर इन चार घंटा पंद्रह मिनट। ये नाव अपस्ट्रीम जाती है पिचासी किलोमीटर की दूरी चार घंटे पंद्रह मिनट में। पिचासी किलोमीटर अपस्ट्रीम में नाव जाती है कितने समय में? चार घंटा पंद्रह मिनट का मतलब होता है वन बाई फोर आवर। ये नाव अपस्ट्रीम जाती है मेरे दोस्तों पिचासी किलोमीटर की दूरी चार घंटे पंद्रह मिनट में। चार घंटे पंद्रह मिनट का चार घंटा पंद्रह मिनट का मतलब वन बाई फोर आवर, तो चार चौक सोलह और एक सत्रह बटे चार घंटे में, तो सत्रह पंजे पिचासी, पांच चौक बीस, अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई बीस, बीस किलोमीटर पर आवर अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई। आपसे पूछा है धारा की चाल, आपसे करंट की स्पीड पूछी है, बताओ मेरे दोस्तों करंट की स्पीड। आपको एक्स का मान दिया है, आपको अपस्ट्रीम है ना, ये नाव जो है अपस्ट्रीम पिचासी किलोमीटर की दूरी जाती है चार घंटे पंद्रह मिनट में धारा के प्रतिकूल। तो भाई अपस्ट्रीम क्या होता है? अपस्ट्रीम तो मेरे प्यारे भाई एक्स माइनस वाई होता है ना। अगर अपस्ट्रीम बीस है या सत्ताईस है तो करंट की स्पीड सेवन होगी ना, सत्ताईस माइनस सात। अपस्ट्रीम की स्पीड कितना है बीस, नाव की शांत जल में स्पीड कितना है सत्ताईस, करंट की स्पीड आपसे पूछे तो सेवन आएगी, सत्ताईस माइनस बीस सेवन, सेवन इस सवाल का आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, हल्का सा ट्रिकी है, कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है। बहुत सारे बच्चे को लगेगा ये सॉल्व नहीं होगा क्वेश्चन, क्यों नहीं होगा भाई, एकदम आसान सवाल है, बताएंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने सवाल है बच्चों नेक्स्ट तेरह नंबर प्रश्न, तेरह नंबर सवाल, जवाब दीजिएगा जी इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। सभी बच्चे एक सांस में जवाब देंगे, बनाएं।
करो, क्वेश्चन है आपके सामने, फटाफट बनाएँगे बच्चे।
है भाई, अगर डाउन स्ट्रीम की स्पीड 60 है तो अपस्ट्रीम की स्पीड कितनी आएगी? 30। शांत जल में एक नाव की चाल 45 किलोमीटर पर आवर, एक्स का मान है 45। एक मोटर बोट 80 किलोमीटर जाती है अलोंग द स्ट्रीम 1 घंटा 20 मिनट में। अलोंग द स्ट्रीम मतलब धारा की दिशा में डाउन स्ट्रीम जाती है, तो एक नाव डाउन स्ट्रीम जाती है 80 किलोमीटर 1 घंटा 20 मिनट में। 1 घंटा 20 मिनट का मतलब होता है 80 मिनट, 80 मिनट का मतलब होता है फोर बाई थ्री आवर। तो 80 किलोमीटर जाते फोर बाई थ्री आवर में, यानी कि डाउन स्ट्रीम की स्पीड आओगी 60।
आपसे पूछा अपस्ट्रीम की स्पीड, डाउन स्ट्रीम की स्पीड है 60, एक्स का जो मान होता है वो इन दोनों का एवरेज होता है। अगर एक्स का मान 45 है तो इन दोनों का सम 90 होना चाहिए। भाई 90 को 2 से भाग देंगे तभी तो 45 आएगा। अगर ये 60 है तो 30 बचेगा, 60 30 90, 90 बटे 2 करेंगे 45, तो अपस्ट्रीम की स्पीड आ गई 30। अब बोला सेम उतनी ही दूरी, सेम उतनी ही दूरी का मतलब 80 किलोमीटर की दूरी, 80 किलोमीटर की दूरी आप अपस्ट्रीम जाओगे 30 की स्पीड से कितना समय लगेगा? 80 बटे 30 घंटे लगेगा, यानी कि 0 से 0 गया, 2 सही दो बटा तीन आवर, और 2 सही दो बटे तीन आवर का मतलब है 2 घंटा 40 मिनट। ये सवाल का आंसर है C option, 2 hour 40 minute. समझ में आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर आ गए, एक आसान सवाल था, मुश्किल नहीं था कुछ भी इसमें। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, ये सवाल नंबर 13 था, हम लोग लेंगे सवाल नंबर 14, बनाए। चले बच्चों, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, बस डाटा चेंज है, करके बताओ इस सवाल का आंसर क्या होगा। सेम ऐसा ही क्वेश्चन बनाओ। स्थिर पानी में एक मोटर बोट की स्पीड 36 किलोमीटर पर आवर है। यह 1 घंटे 45 मिनट में धारा के प्रतिकूल 56 किलोमीटर की दूरी जाती है। तो आपसे पूछा है सेम डिस्टेंस डाउन स्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा। देखिए जो भी समय लगेगा 1 घंटे 45 मिनट से कम ही लगेगा। एक ही ऑप्शन है, सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। देखिए बच्चों, मैंने आपको ये पढ़ाया है कि डाउन स्ट्रीम की स्पीड हमेशा अपस्ट्रीम से ज्यादा होती है और स्पीड जो होता है वो टाइम का रिवर्स होता है। स्पीड और टाइम का रेशियो अगर रिवर्स होता है अगर डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है। डाउन स्ट्रीम की स्पीड हमेशा अपस्ट्रीम से ज्यादा होती है, तो यानी कि अगर आप सेम डिस्टेंस जाओगे तो डाउन स्ट्रीम में समय कम लगेगा, अपस्ट्रीम में समय ज्यादा लगेगा। एक नाव 56 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है 1 घंटा 45 मिनट में, तो 1 घंटा 45 मिनट में एक नाव अपस्ट्रीम जाती है। Same distance, same distance down stream जाने में कितना समय लगेगा? अगर आप डाउन स्ट्रीम जाओगे, डाउन स्ट्रीम मतलब ज्यादा स्पीड से जाओगे तो समय कम लगेगा, 1 घंटे 45 मिनट से कम समय लगेगा। और एक ही ऑप्शन सवाल में दिया हुआ है, सौ ऑप्शन नंबर सी, और यही सवाल का आंसर हो जाएगा। मुझे इस सवाल को सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है।
बताओ कोई जरूरत है क्या इस सवाल को सॉल्व करने की? कोई जरूरत नहीं, ठीक भाई। अदरवाइज आप पिछले सवाल की तरह करेंगे सभी बच्चे कि भाई अगर अपस्ट्रीम में एक घंटे पैंतालीस मिनट लगाए तो सेम डिस्टेंस आप डाउनस्ट्रीम जाओगे तो एक घंटे पैंतालीस मिनट से कम लगेगा, जो एक ही ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, सवाल समाप्त, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ स्टूडेंट। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर प्यारे भाई पंद्रह, ये बताएंगे मेरे प्यारे भाई फिफ्टीन नंबर, लास्ट बेसिक क्वेश्चन है आपके सामने, लास्ट क्वेश्चन है बेसिक। ठीक है बच्चों, एवरेज विकास, ओके। अंशुल सर मैं बिगनर हूं, बेसिक से बताओ रिपीट। बेटा अंशुल तुम, तुम स्पेशल नहीं हो, सारी ये दुनिया ही बिगनर है और मैं बेसिक से बता रहा हूं, सब बच्चे आंसर बता रहे हैं। सॉल्व कैसे करेंगे? जैसे सवाल नंबर तेरह सॉल्व किया बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करोगे सर तेरह नंबर सॉल्व किया था। ठीक है जी, आगे चलेंगे अगला सवाल। तुम पहले बेसिक कंसेप्ट पढ़ा करो पहले तीन चार दिन तक, उसके बाद सवाल किया करो। The speed of boat in still water is छह kilometre per hour more than speed of current. If a boat take total eight hour to cover forty four kilometre in downstream and छत्तीस kilometre in upstream, then find the speed of boat in still water. शांत जल में नाव की चाल ज्ञात करें। ये बहुत ही ज्यादा बेहतरीन सवाल है मेरे दोस्तों, इससे बेहतरीन सवाल की उम्मीद नहीं की जा सकती। आप मुझे बताओ, केवल आपको टर्मिनोलॉजी क्लियर होनी चाहिए, आपको मतलब पता होना चाहिए हर एक चीज का। ठीक है भाई, पहली लाइन पढ़ो, पहली लाइन पढ़ के क्या समझ आता है। The speed of boat in still water is six kilometre per hour more than speed of current. जो पहली लाइन आपको दी है, आप मुझे बताओ इस लाइन से आपको क्या समझ आता है? ये सब घुमा फिरा के दिया है। नाव के शांत जल में चाल करंट की स्पीड से छह किलोमीटर पर आवर ज्यादा है, बेसिकली अपस्ट्रीम की स्पीड बोली है। नाव के शांत जल में चाल होती है एक्स, करंट की स्पीड होती है वाई। सवाल में दिया है नाव की जो स्टिल वाटर में स्पीड है वो करंट की स्पीड से छह किलोमीटर पर आवर ज्यादा है, यानी कि आपको अपस्ट्रीम की स्पीड दी है छह, एक्स माइनस वाई छह, ये अपस्ट्रीम की स्पीड दी है। समझ में आपसे पूछा है शांत जल में नाव की चाल, यानी कि क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको यहां से एक्स का मान निकालना है। अब सुनो, एक नाव टोटल आठ घंटे लेती है चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में, एक नाव चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में और छत्तीस किलोमीटर अपस्ट्रीम जाने में, छत्तीस किलोमीटर अपस्ट्रीम जाने में टोटल आठ घंटे का समय लेती है, आठ घंटे का। तो आपसे पूछा एक्स का मान क्या आप नहीं निकाल सकते मेरे पर? मेरे को अपस्ट्रीम की स्पीड पता है। अगले लाइन पढ़ो, एक नाव टोटल आठ घंटे का समय लेती है चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में और छत्तीस किलोमीटर अपस्ट्रीम जाने में। Speed of boat in still water आपसे पूछा है, भाई अपस्ट्रीम की स्पीड कितना है? छह। तो छत्तीस किलोमीटर आप जाओगे अपस्ट्रीम छह की स्पीड से कितना समय लगेगा? छह घंटे लगेगा कि नहीं लगेगा? अपस्ट्रीम की स्पीड छह किलोमीटर पर आवर है, आप छत्तीस किलोमीटर जाओगे छह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तो छह घंटे लगेगा। अगर टोटल आठ घंटे का समय लगा है तो यहां कितना समय लगा होगा? दो घंटे। दो घंटे लगा होगा कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर, दो प्लस छह हो गया आठ घंटा, यानी कि चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में आपको दो घंटे लगा। तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड कितनी आएगी? चौवालीस बटे दो बाईस। डाउनस्ट्रीम की स्पीड बाईस आ गई। चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में आपको दो घंटे लगा है तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड कितनी आ गई? बाईस। आप बोलोगे हाँ जी सर। आपसे पूछा एक्स का मान, तो एक्स का मान आएगा दोनों को जोड़ के आधा कर दो, डी प्लस यू बटे दो, तो बाईस प्लस छह अट्ठाईस, अट्ठाईस बटे दो यानी कि चौदह सवाल का आंसर हो गया। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है, बी ऑप्शन। बताओ कितना आसान सवाल था मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर एकदम आसान क्वेश्चन है। और इसी के साथ हमारे बोट एंड स्ट्रीम के बेसिक सवाल खत्म हो जाते हैं जो केवल डेफिनेशन पे बेस्ड है, इनमें लॉजिक कोई नहीं है। कल आपको परिभाषा पता होनी चाहिए, किसकी परिभाषा, डाउनस्ट्रीम की, अपस्ट्रीम की, एक्स की, वाई की, केवल परिभाषा जिस बच्चे को पता है वो इन सवालों को कर लेगा। ठीक है भाई। अब कहानी इसके आगे की है जिनमें केवल परिभाषा जानना काफी नहीं है, आपको कॉमन सेंस भी लगाना पड़ेगा। सवाल नंबर सोलह आपके सामने आएगा और मैं आपको लास्ट क्वेश्चन बताऊंगा आज की क्लास का। बताएं जी इस सवाल का क्या आंसर है, करो, करिए भाई। चौवालीस किलोमीटर डाउनस्ट्रीम दो घंटे में गया महेश, तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड क्या आएगी? चौवालीस बटे दो बाईस। The distance between A B is एक सौ चौहत्तर किलोमीटर। ए बी के बीच की दूरी एक सौ चौहत्तर किलोमीटर पर आवर है।
ये दो जगह हैं मेरे प्यारे भाई, ए और बी, दो जगह हैं ये ए और बी, इनके बीच की जो दूरी है वो 174 किलोमीटर है। दो पॉइंट है मेरे दोस्तों ए और बी, उनके बीच की दूरी 174 किलोमीटर है। दो नाव एक दूसरे की ओर एक ही समय पर क्रम से पॉइंट ए और पॉइंट बी से चलना शुरू करती हैं। दो नाव ए और बी, दो नाव जो हैं पॉइंट ए और बी से एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं सेम टाइम पर। एक नाव अपस्ट्रीम जाती है, दूसरी डाउनस्ट्रीम जाती है। एक नाव अपस्ट्रीम जाती है, दूसरी डाउनस्ट्रीम जाती है। नाव की स्टिल वाटर में speed 9.6 kilometre per hour and 19.4 kilometre per hour है। आपसे पूछा है दोनों नाव कितने समय के बाद मिलेंगी। देखो बच्चों, दो जगह हैं ए और बी, उनके बीच की दूरी 174 किलोमीटर है। दो नाव एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं पॉइंट ए और बी से एक दूसरे की ओर, और इन दोनों नाव की स्टिल वाटर में जो स्पीड है, नाव की शांत जल में जो चाल है, वो 9.6 और 19.4 किलोमीटर पर आवर है। अब जाहिर सी बात है, अगर एक नाव अपस्ट्रीम जा रही होगी धारा के विरुद्ध, तो दूसरी नाव अपोजिट डायरेक्शन में, वो धारा की सेम डायरेक्शन में हो जाएगी। अगर मैं मान लेता हूं कि पहली नाव अपस्ट्रीम है तो स्पीड क्या होगी, 9.6 माइनस वाई स्पीड हो जाएगी पहली नाव की अपस्ट्रीम में। डाउन, दूसरी नाव चलेगी डाउनस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम क्या होता है, एक्स प्लस वाई। अगर दूसरी नाव की शांत जल में चाल 19.4 किलोमीटर पर आवर है, करंट की स्पीड को मैंने वाई माना है, तो डाउनस्ट्रीम की स्पीड क्या हो जाएगी, दूसरी नाव ये हो जाएगी। बोला है दोनों नाव एक दूसरे से कितने टाइम के बाद मिलेंगी, तो टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बटे रिलेटिव स्पीड। बच्चों मैंने आपको पढ़ा है ना, डिस्टेंस जब दो ऑब्जेक्ट चलते हैं तो हम रिलेटिव स्पीड लेते हैं। ये दोनों नाव एक दूसरे की ओर चल रही हैं तो टाइम बराबर डिस्टेंस बटे रिलेटिव स्पीड। अब पहली नाव की स्पीड 9.6 माइनस वाई है, दूसरी नाव की जो स्पीड है मेरे प्यारे भाई वो कितनी है, 19.4 प्लस वाई है। दोनों नाव एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं। जाहिर सी बात है एक नाव अपस्ट्रीम होगी तो दूसरी डाउनस्ट्रीम होगी। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा भाई, S one plus S two. समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो y से माइनस वाई चला जाएगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है बच्चों। अब 9.6 में 19.4 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, उन्नीस नौ अट्ठाईस और पौन छह में पौन चार जोड़ेंगे वन, अट्ठाईस और एक उनतीस हो गया। एक सौ चौहत्तर को उनतीस से भाग देंगे छह घंटे, तो दोनों नाव एक दूसरे से छह घंटे के बाद मिलेंगी, यानी कि डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर हो गया, डी।
नौ घंटे नहीं आएगा बेटा विजय, छह घंटे आएगा। सब बच्चों का आंसर आया। अब जो बच्चा रिलेटिव स्पीड का ही सीट नहीं पढ़ा है ढंग से, time speed and distance chapter में, वो समझ ही नहीं सकता इस सवाल को, और ना ऐसे बच्चे को समझाने का कोई मतलब है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये जो सवाल में दिया हुआ है नाव की स्टिल वाटर में स्पीड दे रखी है, बट नाव तो पानी में चल रही है ना, तो एक नाव अपस्ट्रीम जा रही है तो इसकी स्पीड अपस्ट्रीम होता है एक्स माइनस वाई, दूसरी नाव जाहिर सी बात है डाउन स्ट्रीम जाएगी एक्स प्लस वाई। देखिए जब आप रिलेटिव स्पीड लोगे तो वाई से वाई कट ही जाएगा। ठीक है जी, ओके अंशुल, ओके। तो कल की क्लास में बच्चों मैंने जो आपको एक कंसेप्ट बताए हैं, ये वाला कंसेप्ट, ये कंसेप्ट मैंने आपको बताया है, ये कंसेप्ट हमने आपको बताए, इनको पढ़ के आइएगा। कल ऐसे लल्लू पल्लू सवाल नहीं होंगे, कल जो है इनका इस्तेमाल मैं आपको करना सिखाऊँगा, ठीक है ना, ये आपको पता होना चाहिए मेरे प्यारे भाई। हाँ, ये किसी को भी मान सकते हैं देवराज। आज इतना ही छोड़ते हैं, अब इसके आगे जो है मैं आपको कल बताऊँगा, बिल्कुल टाइप वाइज टाइप सीक्वेंस में। आज इतना ही, बाकी कल, बाय।